अब तो यह रहां दोस्तों आपके लिए प्रोफिट अन्लाउस का सवाल फ़स्ट सवाल है उस घोडे का क्रेमुन क्या होगा उस गोडे का क्रेमुन क्या होगा जिसको क्रेमुन से बेसिक फर्मुला से निकालने के लिए कैसे निकालते हैं कोई चीज को जब बेच आ जाता है तो उसे भी खरीदा जाता है कोई समान को खरीद затữ करते हैं अधि हम सुरंखैं इसको U10 रुपया बेच एक्सो दस रुपयां में कि तो भिक्लमून on क्या और कि एक्क्ता है दस रुपया निए यहीं परूपया आपको जनकारी ओगागा अधी कोई बस्तू हम सो रुपया में खरीदे और इसे हम अभगे में बेच दिये तो यह सी पी आए और से लिए प्राइज कितना घटा लग गया दस रुपिया लग गया यह मेरा जो है रोगल दस रुपिया का और जो खरीटते हैं जादा में बेचते हैं तो लाब होता है उसे घृता है उसे पाइब करते हैं लौज सबक्राब कि एक मीज का रूपया चार्णुअ में इस असी हैं व्यक्रावर तो आपे गचा प्रॉलनेश ब्रावन में किसी बस्तू को 15 पर बेचा गया होता तो विकले मुर्पा 15 में बेचा गया बेचता तो अधीक नहीं जादा कम अधीक बोला जाता है तो यहां पे मेरा जो है दिकलना है क्योंकि ज्यादा कम की बात करें तो अंतर ही कहलाता है और प्रोफिट का अंतर प्रसेंटेज हमेशा सोप पे सो को हमेशा जो है सो परसेंट ब्रावर होता है करेंबून हमेशा निकलता है करेंबून डिकलता है इस तरह से इस तरह से बना सब्सक्राइब के लिए सवाल है यह एक घड़ी कीमत जो है एक घड़ी कीमत समस्क्र गैनिख्थ 1830 से जलन विलْ प्रविल्प 50 में करीधा गया यदि उससे सोलएर प्रसेंट लापर पर बेचा जाए तो उसका विक्रैमूल क्या होगा कोई सेलिंग जा능 क्या होगा सबस्क्राइब तो 20 मैं य sap profit ना घ्रैसव सब्सक्राइब तरीका क्या है एक कोश्ट पराइस है खरीदा गया है तो इस सब्सक्राइब तो इसको इसे घड़ा दें इससे गुना कर दें सब्सक्राइब कर दो कर दो